हलो दोस्तों आज मैं सुनाऊंगा बेटी बेटों से कम नहीं इक गाउं में राम सिंग और पद्मा पती पतनी रहते थे कुछ समय बाद उनका बच्चा होने वाला था पद्मा हॉस्पिटल में भरती थी नर्स ने राम सिंग को आकर खुश खबरी दी कि आपके जुड़वा बच्चे हुए हैं राम सिंग ने कहा कि दो दो लड़के लेकिन नर्स ने कहा कि एक लड़का एक लड़की राम सिंग लड़की नहीं चाहता था क्योंकि लड़की की साधी में होने वाले खर्चे से वा डरता था दो चार दिन के बाद राम सिंग अपनी पतनी और बच्च नहीं थी एक दिन राम सिंग अपनी पत्नी से बोला कि हम दो दो बच्चों का खर्च नहीं उठा सकते हमारी आर्थी किस्तिती अच्छी नहीं है इसके अलावा लड़की की साधी में होने वाले खर्चे को भी हम नहीं उठा सकते इसलिए हम लड़की को मेरे मित्र को सौब द पत्मा ने अपनी लड़की को देने से मना किया लेकिन राम सिंग के कहने पर दुखी मन से उसने अपनी लड़की को राम सिंग को सौब दिया राम सिंग ने लड़की को अपने मित्र की बीवी को सौब दिया बच्चा पाकर वो बहुत खुस हुएं इसके बाद समय बीता गया राम सिंग अपने लड़के को अच्छे से पाल रहा था और उसकी हर इच्छा को पूरा करता था लड़का जब 20 वर्स का हुआ तो उसने राम सिंग से बाइक दिलाने की जितकी राम सिंग ने अपने बीबी के गहने बेच कर उसको बाइक दिला दी कुछ समय बाद उसने अपने लड़के के लिए खेद बेच कर एक दुकान खुलवा दी जिससे वह कुछ कमाने लग गया फिर कुछ समय बाद उसकी साधी भी करा दी साधी के बाद राम सिंग के लड़के का वहवार बदल गया वह अपने पिता से बोला आप मेरे ससुराल वालों को ताना मत मारा करो रोज रोज वह किसी बात पर अपने माबाप से जगड़ा करता था एक दिन उसने राम सिंग और पत्मा दोनों को उन्ही के घर से निकाल दिया बहुत समझाने पर भी वह नहीं माना राम सिंग और उसकी पत्नी एक मंदिर में गए वहाँ पहुँचकर पत्मा ने राम सिंग को कहा कि मंदिर का प्रसाद खा लेते हैं जब वो प्रसाद ले रहे थे तो वहाँ पर राम सिंग के मित्र की पत्नी आ गई उसने राम सिंग को पहचान लिया उसने अपने उसी बेटी से राम सिंग को मिलवाते हुए बताया कि यह वही है जिसको आपने 25 वर्स पहले हमको सौपा था आज यह एक डॉक्टर है और विधा आसरम भी चलाती है राम सिंग और पद्मा अपनी बेटी से मिलकर बहुत खुस हुएं और उन्हें अपनी सारी बात अपनी बेटी को बताई इसके बाद वह बोली कि अब आप दोनों मेरे साथ ही रहेंगे इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हमें कभी भी लड़के लड़की में भेदबाव नहीं करना चाहिए तो दोस्तो कैसी लगी यह कहानी कमेंट करके जरूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जादस जादस सेयर करें धन्यवाद